तो my dear student, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत बढ़िया होंगे। पिछली वीडियो में मैंने आपको trimasik pariksha 2023-24 का पेपर सॉल्व करवाया था। आज की इस वीडियो में मैं आपको trimasik pariksha 2022-23 का पेपर कंप्लीट सॉल्व करवाने वाला हूं। तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा। चलिए देखते हैं। सबसे पहला प्रश्न आपसे पूछा गया था, सही विकल्प चुनकर लिखिए। यदि यदि समुच्चय वन टू थ्री में आर बराबर one two one one two two three three one two two three द्वारा प्रदत्त संबंध है तो केवल स्वतुल्य है, सममित है, संक्रामक है या फिर तुल्यता। तो ये यहाँ पर देखिए, ये केवल स्वतुल्य संबंध होगा। क्यों होगा स्वतुल्य संबंध होगा? क्यों होगा? क्योंकि इसमें one one two two three three तो मिल रहा है, मतलब स्वतुल्य तो है। अब यहाँ पे वन टू मिला, लेकिन हमें आर में टू वन नहीं दिया गया तो सममित नहीं है, है ना। हमें वन टू मिला, टू थ्री भी मिल गया, इसके हिसाब से हमें वन कोमा थ्री मिलना चाहिए था, तब जाके वो संक्रामक होता। तो केवल स्वतुल्य इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, यदि a बराबर वन टू थ्री हो तो अब यह वन कोमा टू वाले तुल्यता संबंधों की संख्या कितनी होगी? ये हो जाएगी आपकी टू। कितनी होगी भाई? टू यहाँ पर तुल्यता संबंधों की संख्या हो जाएगी बच्चों, बात समझे। चलिए इसी के साथ cos inverse seven pi by six, cos inverse cos seven pi by six का मान कितना होगा? तो इसके लिए अपन कैसे सॉल्व करेंगे? Cos inverse cos seven pi by six को आप लिखेंगे cos pi plus pi upon six, और यहाँ पर ये हो जाएगा cos inverse cos pi by six. तो कॉस इनवर्स कॉस थीटा बराबर थीटा होता है, तो आंसर कितना हो जाएगा? Pi by six, option number D. ठीक है भाई। अगला प्रश्न आपसे पूछा है कि a बराबर ए आई से m इंटू वन एक आव्यूह है। यहाँ पर अगर हम कोटि पर ध्यान दें तो पंक्ति m है लेकिन स्तंभ कितना है? एक, और एक ऐसा आव्यूह जिसके स्तंभ एक होता है वो स्तंभ आव्यूह कहलाता है। तो बी ऑप्शन करेक्ट होगा। एक विषम सममित आव्यूह के विकर्ण का प्रत्येक अवयव, देखो विषम सममित आव्यूह जो होता है उसके विकर्ण का प्रत्येक अवयव कैसा होता है भाई? शून्य होता है, जीरो होता है। तो याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट हो जाएगा। ये क्वेश्चन शायद हो सकता है काफी सारे बच्चों ने अभी तक ना किया हो तो देख लें। X की पावर सिक्स का x क्यूब के सापेक्ष अवकलन गुणांक करना है, तो x क्यूब के सापेक्ष करना है, यानी d upon d x cube के सापेक्ष x की पावर छह का अवकलन आपको करना है। तो देखना बेटा, इसको हम करेंगे d upon d x cube, x की पावर छह को आप लिख सकते हैं x की पावर तीन into d x cube whole square. ठीक है, अब ये देखो, जैसे हम जैसे हम x के सापेक्ष x का अवकलन करते हैं तो कितना होता है, x की पावर n का करते हैं तो कितना होता है n x n minus one. इसी प्रकार से हम d x क्यूब के सापेक्ष x क्यूब की पावर टू का अवकलन करेंगे तो टू सामने आ जाएगा और ये एक्स क्यू ऐसे ही रहेगा, जो टू पावर थी उसमें से एक कम हो जाएगा तो एक बचेगा, यानी टू एक्स क्यू इसका राइट आंसर हो जाएगा, सी ऑप्शन। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो साइन इनवर्स एक्स का प्रांत जो होता है वो होता है माइनस वन से वन, याद रखिएगा। पंक्ति आव्यूह में पंक्तियों की संख्या एक होती है, ये आपका करेक्ट होगा। एफ एक्स बराबर साइन एक्स से प्रदत्त फलन जीरो से पाई बाई टू में वर्धमान होता है बेटा। ठीक है, वर्धमान होता है। दो आव्यूह का योग ज्ञात करने के लिए आवश्यक है कि उनकी कोटियां कैसी हो भाई, समान हो जानी चाहिए। कैसी होनी चाहिए, समान हो जानी चाहिए। आप देखें अगला, दो व्युत्क्रमणीय आव्यूह ए और बी के लिए ए बी का इनवर्स जो होता है वो बराबर में होता है बी इनवर्स ए इनवर्स के। कॉस टू एक्स का अवकलन गुणांक होता है माइनस का साइन टू एक्स और टू एक्स का खुद करेंगे तो इन टू में टू आ जाएगा, ठीक है। साइन टेन डी एक्स का <clears throat> मान कितना होता है, टेन डी एक्स का समाकलन कितना होता है, तो ये हो जाता है आपका लॉग सेक एक्स, कितना, लॉग सेक एक्स इसका समाकलन हो जाता है। इसी के साथ बढ़ते हैं हम आगे सही जोड़ियों की तरफ। तो ये जोड़ियां आपके सामने है, देखिएगा भाई, थोड़ा सा हम इसको छोटा कर लेते हैं। चलिए ये रही सही जोड़ियां। अब समाकलन की पूरी की पूरी जोड़ियां आई हैं, हालांकि अभी मैंने समाकलन वाला चैप्टर आपको नहीं करवाया, बट करवा दूंगा, तो अभी आप केवल देख लें। Log sine x, log sorry log x का जो समाकलन होगा वो हो जाएगा x minus x log minus x, यानी फर्स्ट नंबर की जोड़ी। कॉट एक्स डी एक्स का समाकलन होता है लॉग साइन एक्स, यानी ये दूसरे नंबर की जोड़ी। जीरो से pi by two cos x d x का मान ये जीरो हो जाएगा बेटा, कितना, जीरो, यानी तीसरे नंबर की जोड़ी। Zero to pi by two log x sine x d x का मान कितना होगा, तो ये आपका हो जाएगा minus pi by two log two. G one से root three d upon d x one plus x square का मान कितना हो जाएगा, तो ये पाई बाई ट्वेल्व हो जाएगा पांचवें नंबर की जोड़ी। इसी प्रकार d upon d x e x plus e की पावर माइनस एक्स का माना जाएगा टेन एक्स, यानी कि ऑप्शन नंबर सी, और ये टेन इनवर्स एक्स है, ठीक है। तो ये हो गया अपना कौन सा, सबसे लास्ट वाला सिक्स ऑप्शन, ठीक है। इनका सॉल्यूशन अभी डिटेल में नहीं करवा रहा हूँ क्योंकि मैंने इसको चैप्टर को अभी पढ़ाया नहीं है आपको, जब पढ़ाऊंगा तो आपको ऑटोमेटिक ये सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। चलिए भाई अगला क्वेश्चन देखते हैं, एक शब्द एक वाक्य में उत्तर। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया cos cos sec inverse x plus cosec inverse x का मान। देखिए यहाँ पर हो जाएगा कॉस और sec inverse x plus cos inverse x का मान होता है पाई बाई टू, तो cos pi by two, cos pi by two कितना होता है भाई, जीरो होता है, तो आंसर इसका कितना आ जाएगा जीरो। यदि ए बी बराबर सी है, ए बी सी एम गुणा टू, टू गुणा थ्री, फोर गुणा थ्री के टी के आव्यूह है, तो एम का मान कितना होगा। देखो भाई मैं आपको बताऊं, यदि ए कोई एम गुणा एन कोटि का आव्यूह है तथा तथा बी कोई पी गुणा क्यू कोटि का आव्यूह है, तो अगर जो ए बी होता है, ए बी की जो कोटि बनती है इनके गुणा करने के बाद, तो वो बनती है पहले आव्यूह की पंक्ति गुणा दूसरे आव्यूह के स्तंभ, यानी एम गुणा क्यू के रूप की बनती है। अब हमारे पास ए की कोटि है एम गुणा दो और बी की कोटि जो है वो है बी की कोटि कितनी है, टू इंटू थ्री।
एंड सी आव्यूह जो है वो किसके बराबर है, सी आव्यूह जो है वो ए बी के बराबर है, मतलब ए बी इनका गुणनफल है जिसको हमने सी मान लिया, और सी की कोटि हमें दी गई है कितनी, चार गुणा तीन के बराबर। तो चार का मतलब क्या हुआ, ए की पंक्ति, ए की पंक्ति कितनी है भाई टू, तो एम का मान कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका एम का मान फोर हो जाएगा, ठीक है। I hope clear हो गया होगा। चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि यदि एन ए बराबर तीन, एन बी बराबर दो, तो एन ए क्रॉस बी का मान कितना होगा, एन ए क्रॉस बी का मान कितना होगा। देखो भाई इसको मैं वैसे तो इसका आंसर सिक्स हो जाएगा, बट कैसे करेंगे, जैसे मान लीजिए कोई ए अवयव है जिसमें वन टू थ्री है और बी अवयव है जिसमें वन कॉमा टू है, तो देखो वन को वन के साथ लिखेंगे, वन को टू के साथ लिखेंगे, फिर टू को वन के साथ, टू को टू के साथ, थ्री को वन के साथ, थ्री को टू के साथ, ऐसे छह आंसर आपका हो जाएगा, ठीक है। ए की पावर साइन एक्स का अवकलन कीजिए, तो इसका अवकलन करेंगे तो फर्स्ट इंटू सेकंड लगा देंगे भाई, कैसे होगा देख लीजिए, d upon d x e x sine x, अवकलन करेंगे तो ये बन जाएगा फर्स्ट, ऐसे ही सेकंड का क्या हो जाएगा, साइन का cos x plus second sine x ऐसे ही रहेगा और ई की पावर एक्स का ई की पावर एक्स हो जाएगा, ठीक है। दोनों में से ई की पावर एक्स कॉमन आ जाएगा और ये हो जाएगा आपका कॉस एक्स प्लस का साइन एक्स, ठीक है। टेन इनवर्स वन का मुख्य मान पाई बाई फोर होता है, आप सभी लोग जानते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछ रहे हैं, यदि तीन गुणा तीन कोटि का ए एक वर्गावयव है तो मॉड ऑफ ए बराबर दस है, तो थ्री मॉड ऑफ ए का मान कितना होगा, तो ये आपका हो जाएगा भाई <clears throat> इसका स्क्वायर यानी कि हंड्रेड हो जाएगा। कितना हो जाएगा, हंड्रेड, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। देखो सारणिक का मान कितना है दस, तो थ्री ए के सारणिक का मान कितना हो जाएगा, तो ये हंड्रेड आता है। ये फॉर्मूला होता है, जैसे कि मैं आपको बता दूं कि फाइव इंटू ए है, यदि मॉड ऑफ ए बराबर ए है मान लीजिए, या ए है, ठीक है, तो के इंटू ए का मतलब हो जाता है ए स्क्वायर, मतलब के स्क्वायर, सॉरी कितना, के स्क्वायर। तो यहाँ पे कितना आ जाता है आपका हंड्रेड आ जाएगा। बाकी डिटेल में बताया हुआ है, आप पिछली वीडियो देखेंगे तो आपको इसका सॉल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है दो गुणा दो कोटि का तत्समक लिखिए, तो ये आप लिख सकते हैं वन जीरो जीरो वन। इस प्रकार से आपका पूरा का पूरा यहाँ पर ऑब्जेक्टिव पोर्शन जो है कंप्लीट हो जाता है बच्चों, ठीक है। अब बाकी क्वेश्चन मैं आपको नीचे दिखा देता हूँ, जो क्वेश्चन है वो किस लेवल के आते हैं, कितने कितने नंबर के आपसे पूछे जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए छह नंबर में आपसे सबसे पहले समाकलन का क्वेश्चन पूछा, मतलब trimasik parikshaओं में समाकलन भी आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है। फिर आव्यूह का क्वेश्चन आ गया भाई, फिर से आव्यूह का क्वेश्चन, फिर आव्यूह का क्वेश्चन, सांतत्य का क्वेश्चन आ गया, द्वितीय कोटि का अवकलन आ गया। तो ये सारे क्वेश्चन आप प्रैक्टिस कर लीजिए अभी से, ताकि आने वाले पेपर के लिए आप बिल्कुल प्रिपेयर हो जाएंगे। उम्मीद है आज की इस वीडियो से आपको काफी ज्यादा हेल्प मिली होगी। कोई भी डाउट हो, कोई भी कंफ्यूजन हो, कोई भी आपके सवाल हो, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, उन पर आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है भाई। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहें, मस्त रहें, जय हिंद।